Hello friends, competition community course में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं जनरल साइंस के अंतर्गत केमिस्ट्री के एक और टॉपिक को, जो बेसिकली बेस्ड होगा कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को लेकर। यानी कि यहाँ पे हम उन बातों को कवर करेंगे जो आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे। इसमें बहुत सारे मिक्सचर टाइप के टॉपिक भी आएंगे, बट याद रखना यहाँ पे हमको जो कवर करना है इस टॉपिक में उन बातों को कवर करना है जो आपके एग्जाम में अक्सर पूछे गए हैं या पूछे जाने की संभावना है। तो जैसे कि यहाँ पे देखते हैं, सबसे पहले हम कवर करेंगे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण कण यानी पार्टिकल्स वगैरह। अक्सर हम केमिस्ट्री में पढ़ते हैं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ये सब चीज़ें पढ़ते हैं। तो सीधा सीधा आपके एग्जाम में स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आया है कि कौन से पार्टिकल का डिस्कवर किसने किया था, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी, प्रोटॉन की खोज किसने की थी, इस टाइप की। तो एक पार्ट तो ये हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए, इस फैक्ट में, इस महत्वपूर्ण टॉपिक में आपको सबसे पहले ये समझना होगा, आप एक महत्वपूर्ण शब्द सुने होंगे परमाणु, जिसे हम एटम कहते हैं, एटम कहते हैं। उसी प्रकार आप क्या कह सुनते होंगे अणु या फिर कहते हैं मॉलिक्यूल। तो यहाँ पे क्या है, परमाणु और अणु। जैसे किसी भी एलिमेंट या तत्व को ले लो, वह छोटा से छोटा कण जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है और वह वो बिल्कुल भी फ्री अवस्था में नहीं रह सकता, वो हमेशा बॉन्डेड होगा, बंधन युक्त होगा, तो वो क्या कहलाता है, एटम कहलाता है। ठीक, किसी तत्व का वह छोटा से छोटा कण जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है और स्वतंत्र अवस्था में बिल्कुल नहीं रह सकता, वो क्या कहलाता है, अणु या एटम कहलाता है। ये बेसिक प्रॉपर्टी है। दूसरा, जब यहाँ ये परमाणु मिलके क्या अणु का निर्माण करते हैं, मॉलिक्यूल्स का फॉर्म करते हैं, और ये संयुक्त अवस्था में होता है। ठीक है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। जैसे H2O, ठीक है, इस बात को देंगे तो H2 में आ रहा है कि दो हाइड्रोजन के क्या है यहाँ पे, एक जो H2 जो है वो क्या एक मॉलिक्यूल के फॉर्म में आ गया है। ठीक है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे इससे संबंधित जो कुछ बातें हैं आपको ध्यान देना है कि जो महत्वपूर्ण पार्टिकल्स है, ये पार्टिकल्स आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी, आप जल्दी बताइए अगर आपको मालूम है तो, अदरवाइज पहले इस लिस्ट को कवर कर लेते हैं, फिर मैं वन बाय वन बताऊंगा। पहला इलेक्ट्रॉन लिखें, उसके बाद दूसरा लिखें आप प्रोटॉन, ठीक है, प्रोटॉन लिखें, तीसरा आप लिखते हैं न्यूट्रॉन। ये देखिए, ये तीन जो नाम मैं अभी बताया, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ये एक्चुअल में किसी भी तत्व के मूलभूत प्राइमरी पार्टिकल्स हैं, मूलभूत प्राथमिक कण हैं। छोटे छोटे और भी कण आएंगे यहाँ पे, लेकिन ये मूलभूत कण तीन है, याद रखेंगे, फंडामेंटल पार्टिकल्स। ठीक, तो यहाँ पे देखते क्या है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी, जे जे थॉम्सन साहब ने। तो यहाँ पे लिखेंगे थॉम्सन, जे जे थॉम्सन ने किया था। उसी प्रकार प्रोटॉन को लेकर अगर आपको कंफ्यूजन होगा तो ध्यान दीजिएगा, प्रोटॉन का आपको कुछ बुक में क्या रदरफोर्ड दिख जाएगा, कुछ बुक में गोल्डस्टीन दिख जाएगा। तो याद रखेंगे किसी भी लाइक कहना चाहिए एलिमेंट में जब उनके न्यूक्लियस को उन्होंने देखा कि उसके सेंटर में क्या है, धनावेश है, तो उसको सबसे पहले गोल्डस्टीन साहब ने बताया था और बाद में उसे रदरफोर्ड साहब ने नाभिक कह दिया। ठीक है, ठीक है, इस बात को ध्यान देंगे। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, प्रोटॉन के केस में क्या है, गोल्डस्टीन लिखेंगे। प्रोटॉन के केस में गोल्डस्टीन लिखेंगे। नाभिक अगर पूछा जाए तो वहां पे आप क्या लिखेंगे, सीधा सीधा आप वहां पे नाभिक के केस में आप रदरफोर्ड लिख सकते हैं। एक और बात कि मान लो आपको प्रोटॉन की खोज किसने किया था दिया जाए और वहां गोल्डस्टीन ऑप्शन में ही नहीं दिया गया है, चार ऑप्शन गिवन ऑप्शन में, और रदरफोर्ड मान लो दिख गया, तो उस केस में आप रदरफोर्ड को ले सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा आपको प्रायोरिटी देना है गोल्डस्टीन साहब को। ठीक, अब न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी अगर आपको पूछा जाए तो चैडविक, है ना, आप सभी को पता है इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं होता। ठीक है, ये है, तो ये क्या हो जाएगा, वन टू और थ्री हो गया। ठीक, चलिए कुछ और लिखते हैं। तो जैसे आपने नाम सुना होगा एक पॉजिट्रॉन, ये सभी नाम जो है आपके एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट होते हैं, सीधा सीधा फैक्ट पूछता है। पॉजिट्रॉन की खोज किसने किया था। सिमिलरली आपको पूछ सकता है मेसान, मेसान कण क्या है। ठीक है, आपको पूछ सकता है न्यूट्रिनो कण क्या है। ठीक है, आपको पूछ सकता है न्यूट्रिनो क्या है, आपको पूछ सकता है बोसान। ठीक है, बोसान, ठीक, इस बात को आपको ध्यान देना है। तो सीधा सीधा यहाँ पे लिख लें। तो पॉजिट्रॉन की खोज किसने किया था अगर आपको पूछा जाए तो एंडरसन आपको टिक करना है। क्या नाम करना है, एंडरसन। ठीक, वैसे ही मेसान कण का खोज किसने किया था तो युकावा। ठीक, तो ये क्या है आपका युकावा हो गया, इस बात को आपको ध्यान देना है। और उसके बाद क्या है, देखते क्या है, न्यूट्रिनो। न्यूट्रिनो क्या है अगर आपको पूछा जाए तो पाउली, पाउली साहब ने इसका डिस्कवर खोज किया था। बोसान कण जो रिनाउंड साइंटिस्ट भारत से कौन, डॉक्टर सत्येंद्र नाथ बोस के नाम से क्या है, बोसान कण जो है इसका जो है नामकरण किया गया है। तो डॉक्टर सत्येंद्र नाथ बोस आप लिख सकते हैं। ठीक है, उनके सहयोगियों का भी इसमें योगदान था, लेकिन इनको समर्पित करते हुए बिना डॉक्टर बोस के ये चीजें संभव नहीं था। तो यहाँ पे सीधा सीधा क्या लिखेंगे, डॉक्टर सत्येंद्र नाथ बोस लिखेंगे। अब यहाँ पे देखिए कुछ और जो चीजें हम कर रहे थे, जैसे एक, एक आपने नाम सुना होगा समस्थानिक, समस्थानिक आप नाम सुने, आइसोटोप। समस्थानिक और समभारिक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होता है आपके लिए। समभारिक, ऊपर अगर आप लिखेंगे आइसोटोप, नीचे लिखेंगे आइसोबार। ठीक, यदि इनका परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक यदि क्या हो, समान हो और परमाणु भार भिन्न भिन्न हो, तो उस केस में हम क्या कहते हैं, इसे आइसोटोप कहते हैं। मैंने कहा परमाणु क्रमांक एटॉमिक नंबर्स क्या हो, सेम हो, लेकिन परमाणु भार एटॉमिक मास अलग अलग हो, तो उसे हम क्या कहते हैं, आइसोटोप कहते हैं। ठीक, दूसरे केस में क्या है, समभारिक मतलब भार वर्ड आ रहा है तो इसका जो है परमाणु भार समान होगा और परमाणु क्रमांक अलग अलग होगा। अगर आप एग्जाम्पल लिखना चाहें तो जैसे आइसोटोप में देखते हैं हाइड्रोजन के और जो समस्थानिक है क्या क्या है, आइसोटोप्स क्या है, आपने नाम सुना होगा डेट्रियम और ट्राइट्रियम, ठीक है। तो डाइट्रियम, डेट्रियम और ट्राइट्रियम दो नाम सुने होंगे जो हाइड्रोजन का होता है। जैसे कि इसको इस प्रकार लिख देते हैं one H one, one H two और वन एच थ्री, ये तीन चीजें लिखते हैं। देखो ये क्या है, हाइड्रोजन है, ये डाइट्रियम है, ये ट्राइट्रियम है, ठीक है, या डेट्रियम ये कह देते हैं। तो ये क्या है, इसका क्या है, परमाणु क्रमांक क्या है, सेम है, वन वन है, लेकिन परमाणु भार अलग अलग है, ठीक। तो ये क्या है आपका आइसोटोप है। समभारिक वर्ड आइसोबार जब हम कह देते हैं तो क्या हो जाएगा इनका जो है, जैसे कि आप आ, पोटेशियम और कैल्शियम का ले सकते हैं, ठीक है, तो उनका परमाणु भार सेम हो जाता है, लेकिन उसमें क्या देखते हैं उनका परमाणु क्रमांक अलग अलग होता है, ठीक। तो इस प्रकार यहाँ पे क्या लिख लेंगे, ये है आपका समभारिक या आइसोबार, ठीक। तो इसका डिस्कवर किसने किया था, इसका डिस्कवर किया था क्रुक्स, क्रुक्स साहब ने किया था, है ना। तो यहां पे क्रुक्स लिख लेंगे। समभारिक में अगर आप लिखेंगे तो एस्टन, एस्टन एक साइंटिस्ट हैं, उन्होंने क्या है समभारिक एस्टन जो है लाइक समभारिक आइसोबार का उन्होंने डिस्कवर किया था, ठीक। सिमिलरली अगर आपको एक दो नाम और पूछ दिया, जैसे हमने नाभिक वर्ड यूज कर दिया न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियस का हमने क्या लिखा था, रदरफोर्ड। रदरफोर्ड आप क्या लिखेंगे, नाभिक का उन्होंने डिस्कवर किया था, ठीक। आपको ये बात याद रखेंगे। वैसे आप देखते हैं कैथोड, कैथोड किरण, कैथोड किरण और एनोड किरण की खोज किसने की थी अगर आपको पूछा जाए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। कैथोड किरण की खोज किसने किया था, जल्दी बताइए आप लोग। तो कैथोड किरण की खोज में यहां पे लिखेंगे, थोड़ा सा आप करेक्शन कर लीजिए, ये है क्रुक्स, ये है क्रुक्स है, और ये जो नाम है प्लीज माय मिस्टेक, यहां पे सोडी लिख लेंगे, ठीक है। ये है क्या, सोडी साहब। समस्थानिक की खोज यानी आइसोटोप की खोज सोडी ने किया था, समभारिक की एस्टन ने किया था। कैथोड किरण की खोज किसने की थी, ये की थी क्रुक्स साहब ने। और एनोड किरण की किसको पूछा जाए तो याद रखिएगा ये फिर से क्या जाएगा, गोल्डस्टीन आ जाएगा, ठीक। यहां पे इस बात को आपको ध्यान देना है। इसके बाद अगर एक बात और समझें कि जब जब हम बात करते हैं कि एक, एक और जी इलेक्ट्रॉन पे आवेश का कैसे, किसका, किन्होंने निर्धारण किया था, तो इलेक्ट्रॉन पे आवेश का जो निर्धारण किया था अगर सीधा सीधा पूछा जाए तो मुलिकन को आपको टिक करना है, लेकिन आपको ई बाई एम कर दिया जाए, इलेक्ट्रॉन का ई बाई एम, मास और आवेश के हिसाब से जो आवेश का निर्धारण करते हैं, ई बाई एम का निर्धारण किसने किया था, तो जे जे थॉम्सन को आपको टिक करना है। मुलिकन इलेक्ट्रॉन पर आवेश, ई बाई एम आवेश मतलब ई बाई एम अनुपात वाला जो आवेश है वो क्या है, जे जे थॉम्सन को आपको टिक करना है। तो ये बातें आपको ध्यान देनी है, ये आपके एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट है, है ना। तो आपको ये लिस्ट याद रखेंगे, एग्जाम में ये पूछा जाता है।
सीधा सीधा अब अगला देखिए जो आपके एग्जाम में फिर से इंपॉर्टेंट होगा कि आपने नाम सुना होगा क्रूड ऑयल या पेट्रोलियम ऑयल। क्रूड ऑयल या पेट्रोलियम ऑयल के बारे में जानते हैं, तो ये क्या है, यहां से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपके, तो याद रखेंगे petroleum product, petroleum product, petroleum उत्पाद से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक। तो पेट्रोलियम प्रोडक्ट क्या होता है, जमीन में लाखों करोड़ों साल से वो अंदर में धसे हुए हैं और उसमें क्या है, रिएक्शन होता है, वो फिर जीवाश्म जो है, लाइक जीवाश्म ईंधन के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, आप सभी को पता होगा। तो यहाँ पे पेट्रोलियम प्रोडक्ट आपके लिए बड़े इंपॉर्टेंट है। तो इसको पृथक कैसे किया जाता है, प्रभाजी आसवन से, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मेथड से इसे क्या किया जाता है, इसे हम आसवन पृथक कर सकते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से। अब देखते क्या है, मान लो मान लो आपको क्रूड ऑयल मिला, और क्रूड ऑयल मिला तो अलग अलग, जैसे कि हम देखते हैं प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक गैस के बारे में आप जो सुनते होंगे, ठीक है, नेचुरल गैस, बहुत ही गैस फॉर्म है तो जल्दी ही क्या है, आसवन अगर करते हैं तो आसानी से पृथक हो जाता है। तो गैस जो होता है वो कह सकते हैं थर्टी डिग्री सेल्सियस पे ही सीधा क्या हो जाएगा, वो सेपरेट हो जाएगा। हम बात कर रहे हैं कि हमारे पास जमीन से निकला हुआ पेट्रो क्रूड ऑयल है, पेट्रोलियम ऑयल है, जिसमें कि हम देखते हैं सभी चीज़ें मिक्स हैं, उसमें गैस भी है, पेट्रोल भी है, डीजल भी है, केरोसिन भी है, सब उसमें मिक्स है। अब उसको अलग अलग सेपरेट कैसे करते हैं, जैसे पेट्रोल की कीमत अलग है, डीजल की कीमत अलग है, केरोसिन की कीमत अलग है, प्राकृतिक गैस की कीमत अलग अलग है। तो हम क्या करते हैं, अलग अलग सेपरेशन तो किए होंगे ना, तो वो किस मेथड से करते हैं, प्रभाजी आसवन मेथड से करते हैं। अब यहाँ पे हम ये बात बता रहे हैं कि किसका पहला आसवन होता है, कौन पहले डिस्टिलेट होता है, आसवित होता है, इसी के आधार पे आपको सीधा प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। तो याद रखेंगे पहला क्या है, प्राकृतिक गैस है, दूसरा है पेट्रोल। पेट्रोल जो है, है ना, यूसेज हम बाद में बता देंगे। देखो पेट्रोल क्या है, पेट्रोल आप देखते हैं कि तीस से क्या है, तीस डिग्री से लेके हंड्रेड डिग्री सेल्सियस में जैसे ही हम क्या करते हैं, ताप बढ़ाते हैं, टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, तो पेट्रोल क्या है, सेपरेट हो जाता है। अब वो जो क्रूड ऑयल है वो क्या है, बहुत ही गाढ़ा भूरा ब्लैक कलर का, ब्लैक या भूरा कह सकते हैं, उस कलर का जमीन से निकला हुआ मटमैला जो है वो क्या है, ऑयल है। अब उसमें सेपरेशन कर रहे हैं इस प्रभाजी आसवन मेथड से, तो गैस जो है पहले निकल गया थर्टी डिग्री टेम्परेचर जैसे ही बढ़ाए तो, लेकिन जब हम पेट्रोल थोड़ा और बढ़ाते हैं तो पेट्रोल निकल जाता है। उसी प्रकार एक होता है नेफ्था। नेफ्था क्या है पूछा जाता है, ठीक है। नेफ्था जो है आर्टिफिशियल जो फाइबर होता है, संश्लेषित रेशा बनाने में प्रयोग किया जाता है। तो सभी के टेम्परेचर लिखने की जरूरत नहीं है, जिनका पूछा जाता है मैं वही बता रहा हूं। तो नेफ्था किस में प्रयोग किया जाता है, संश्लेषित संश्लेषित रेशा बनाने में इसे प्रयोग किया जाता है, ठीक। वैसे ही एक नाम सुनते होंगे आप, केरोसिन। केरोसिन छत्तीसगढ़ में माटी तेल कहा जाता है, ठीक है।
केरोसिन ऑयल जो है यहाँ पे देखते हैं, मान लो ये 175 डिग्री से डिग्री सेल्सियस से लेके 250 आस डिग्री सेल्सियस आसपास ये कर देते हैं तो केरोसिन निकलता है। आपको ये सीक्वेंस याद रखना है, ये एडिशनल याद रख सकते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन यूसेज तो आपको जान मालूम होना ही चाहिए, बहुत कॉमन यूसेज है, ठीक है। अभी हम नोट करेंगे भी इसे। तो केरोसिन हो गया, उसके बाद हम देखते हैं तो टेम्परेचर थोड़ा और बढ़ा दिए, कितना बढ़ा दिए, 250 से लेके 350 डिग्री सेल्सियस तक हम बढ़ा देते हैं, तो क्या बन जाता है, अब बन जाता है वो, वो क्या निकल जाता है, वहां से डीजल निकल जाता है। मतलब इतनी सारी चीजें निकल चुकी हैं उसी क्रूड ऑयल से। देखिए ये बात समझ में आ गया, केरोसिन हो गया, डीजल हो गया। इसके बाद एक देखते हैं लुब्रिकेंट ऑयल, स्नेहक तेल जो इंजन में प्रयोग किए जाते हैं, उसमें चिकनाई जो है बढ़ाने के लिए आपको पता है लुब्रिकेंट ऑयल, ठीक है, मोबिल वगैरह जो लुब्रिकेंट ऑयल अगर आप देखते हैं ये भी तो कॉस्टली बिकता है ना। तो ये क्या है, स्नेहक तेल, या यहाँ पे लुब्रिकेंट ऑयल की बात करते हैं तो ये थोड़ा सा और बढ़ा देंगे, इसका टेम्परेचर भी इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये क्या हो जाता है, लुब्रिकेंट ऑयल बन जाता है जो इंजन वगैरह में प्रयोग किए जाते हैं। सिमिलरली आपको तीन नाम देखते हैं, आपने नाम सुना होगा पेट्रोलियम जेली, अभी तो ठंड का सीजन है, पेट्रोलियम जेली जो है अक्सर जो है फेस वगैरह में लगाया जाता है ठंड में स्किन को फटने से बचाने के लिए, वो भी काफी कॉस्टली बिकता है, देखना छोटा, इतना छोटी सी डिब्बिया होती है, सिक्सटी सेवेंटी रुपीज लग जाता है। तो ये क्या है, पेट्रोलियम जेली है, है ना, पेट्रोलियम जेली वर्ड ये आप ये लिख लें, ये भी क्या है, स्नेहक के तौर पे यूज किया जाता है, इवन कुछ मेडिसिन बनाने में भी इसे प्रयोग करते हैं, ठीक है, किसको, पेट्रोलियम जेली को। इसके बाद आप लिखिए पैराफिन मोम। भाई मोम क्यों जलता है, मोम क्यों जलता है भाई, है ना, मोमबत्ती जो होती है ये मोमबत्ती जलती है पैराफिन मोम के कारण, तो सीधा क्या बनाने में, मोमबत्ती बनाने में इसे प्रयोग किया जाता है। एक और नाम सुने होंगे, कोलतार। पक्की सड़कें जो होती हैं, है ना, पक्की सड़कें जो ब्लैक कलर की होती हैं, वो क्या है, पक्की रोड किस लिए कैसे बनाई जाती है, डामर जो वर्ड यूज कर दिया जाता है तो कोलतार ही तो है वो, है ना, वो क्या है, कोलतार। तो ये क्या है, सीधा सीधा सड़कें बनाने में प्रयोग किया जाता है। तो these are the list. देखिए एक जो क्रूड ऑयल है हमने देखा इतनी सारी चीजें निकल के आ रही हैं और सभी बहुत ही वैल्यूएबल है, ठीक है। अब यहां देखते हैं पेट्रोल, प्राकृतिक गैस कॉस्टली बिकता है, ठीक है, ये सभी पता है। तो कोलतार जो है थोड़ा अपशिष्ट प्रकार का वेस्ट पार्ट होता है, तो ये जो चीजें जो है आसानी से जो है थोड़ा सा कम कहना चाहिए वैल्यू वाली होती है, लेकिन क्या है याद रखें रोड बनाने में इसकी वैल्यू को हम कम भी नहीं आंक सकते, विशेष योगदान देता है। अगर वो लाइक कोलतार ही नहीं होता तो हम डिपेंड हो जाते कि सीमेंट वाले सीसी रोड में, जो मतलब एनवायरनमेंट के हिसाब से बिल्कुल अच्छा नहीं माना जाता क्योंकि वो वाटर को नीचे एब्जॉर्ब नहीं कर पाता। कोलतार या इस बात को सड़क बनाने में यूज किया जाता है, इसे याद रखें।
अब इनके यूसेज देख लीजिए। प्राकृतिक गैस तो ईंधन के रूप में यूज होता है, आप सभी को पता होगा। पेट्रोल आपको बताने की जरूरत नहीं है कि पेट्रोल के बारे में एक दो फैक्ट है वो याद रखें, ठीक है। पेट्रोल के बारे में एक दो फैक्ट है याद रखें। पेट्रोल बेसिकली हम व्हीकल्स में यूज करते हैं, तो इसमें याद रखेंगे दो चीजें। पेट्रोल से संबंधित आपके पीएससी में जो पूछा है, ये पूछा है पेट्रोल में क्या मिलाया जाता है, TEL tetra ethyl lead मिलाया जाता है। और क्यों मिलाया जाता है ध्यान दीजिए। पेट्रोल, पेट्रोल बेसिकली क्या है, आप देखते हैं प्रभाजी आसवन में क्या है, यहाँ पे कार्बन की संख्या इसमें कम होती है, छोटी कार्बन श्रृंखला वाला एक ईंधन है। अब यहाँ पे देखिए जब ये इंजन में जाता है तो अगर हम देखते हैं उसकी, अ, इंजन में जाने से पहले उसकी बर्निंग, मतलब इंजन में जाएगा तो बर्निंग होगा, तो बर्निंग से पहले ही ये क्या हो जाता है, उसमें इस प्रकार की आवाज आने लगती है, इसे हम कहते हैं नॉकिंग, या धात्विक जो आवाज आती है, मेटलिक साउंड आता है, उसे हम कहते हैं नॉकिंग या अपस्फोटन। तो किसी में ज्यादा ही क्या कहना चाहिए, अपस्फोटन होगा, नॉकिंग ज्यादा होगा, तो वो क्या है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाएगा। तो एक संख्या होती है ऑक्टेन संख्या, तो ऑक्टेन संख्या किसी का ज्यादा है तो वो अच्छा फ्यूल माना जाएगा, और उस वो क्या है, उसके नॉकिंग को क्या है, कम करेगा। नॉकिंग कम करना मतलब उसके इंजन में जाने से पहले ही वो क्या, उसके सिलेंडर में जाने से पहले ही वो क्या करेगा, उसके नॉकिंग को कम कर देगा, मतलब वो अच्छा उसका प्रॉपर एनर्जी यूटिलाइज कर पाएगा। ये बात है, समझ पाएगा कि अगर किसी भी, आ, पेट्रोल का क्या है, ऑक्टेन संख्या ज्यादा है, मतलब उसमें नॉकिंग कम होगा, अपस्फोटन कम होगा, जिससे कि उसको उसकी जो है, लाइक एनर्जी को प्रॉपर यूटिलाइज कर पाएंगे, ज़्यादा यूज कर पाएंगे। तो याद रखेंगे यहाँ से अगर ये T E L tetra ethyl lead मिलाया जा रहा है तो क्यों मिलाया जा रहा है, क्योंकि इसके नॉकिंग को कम करने के लिए, ताकि वो उससे ज़्यादा एनर्जी जो है प्राप्त कर सके। तो आपको एग्जाम में पूछा गया है, आप पेट्रोल पंप में जाएंगे तो वहां पे लीडेड अनलीडेड लिखा होता है, क्या है वो, वो क्या है, सीधा सीधा है आपका tetra ethyl lead, lead word use किया गया। पीएससी का 2016-17 का क्वेश्चन उठा के देखिए, पीएस, पेट्रोल में क्या चीज मिलाया जाता है, तो सीसा मिलाया जाता है, ऑप्शन था वहां पे, तो टेट्रा एथिल लेड सीसा ही है अल्टीमेटली। इस बात को ध्यान देंगे, ठीक है। आपने एक, एक चीज सुना भी होगा, पावर, पावर भी ये पेट्रोल पंप में लिखा होता है, एक्स्ट्रा प्रीमियम लिखा होता है, वो क्यों लिखा होता है? देखो पावर, देखो पेट्रोल और अल्कोहल को जब हम मिक्स कर लेते हैं, पेट्रोल में जब हम अल्कोहल मिक्स कर लेते हैं, अभी अल्कोहल टॉपिक आने वाला भी है, तो वो क्या बन जाता है, पावर पावर पेट्रोल बन जाता है। Petrol plus alcohol is equal to power petrol, ठीक। अब यहाँ पे अल्कोहल में कौन सा अल्कोहल मिलाया जाता है, तो एथेनॉल मिलाया जाता है, ठीक है। गवर्नमेंट ट्राई भी कर रही है इसके लिए, ठीक। तो ये बातें आपको ध्यान देना है। तो ये पेट्रोल से संबंधित ऑक्टेन संख्या ज्यादा होनी चाहिए, इससे नॉकिंग कम होगा, जिससे कि ज्यादा आपको एनर्जी प्राप्त होगी। नेप्था जो है संश्लेषित रबड़ बनाने, संश्लेषित रेशा फाइबर बनाने में मैंने बताया। अब केरोसिन जो है केरोसिन को क्या नाम से जाना जाता है? अब गांव तरफ में क्या है, इसे बहुत ही, अ, इंपॉर्टेंट एक, अ, कहना चाहिए ईंधन का स्रोत माना जाता था, क्योंकि ये इससे हम, अ, जो बत्ती वाला स्टोव है, स्टोव जलाते हैं, और जो है छोटे वर्ग के लोग इसे क्या है खाना बनाने के लिए प्रयोग करते हैं, और ये गरीबों का क्या के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एक, अ, पार्ट होता था। सरकार इसे उचित मूल्य की दुकान पे बेचती भी थी इसीलिए, क्योंकि ये क्या है जो बेनिफिशरी होते हैं, जो, अ, कम, अ, आय वाले होते हैं, उनके लिए एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है उनके ईंधन के लिए। उसके बाद क्या देखते हैं, डीजल। डीजल भी सेम चीज़ें हैं आपका। यहाँ पे क्या देखते हैं, थोड़ी बड़ी कार्बन श्रृंखला होती है, और ये भी क्या होता है ज़्यादातर यहाँ पे हम वाहनों में प्रयोग करते हैं। और यहाँ पे देखेंगे अब जैसे फ्यूल एफिशिएंट कौन सा है, तो देखना पेट्रोल थोड़ा सा ज़्यादा एफिशिएंट होता है देन डीजल एंड केरोसिन। ठीक, स्नेहक तेल, लुब्रिकेंट ऑयल, हम देखें कि वहाँ पे इंजन्स वगैरह में इसे लुब्रिकेंट बढ़ाने के लिए, आ, स्ने-, उसे चिकनाई बढ़ाने के लिए यूज़ करते हैं। पेट्रोलियम जेली हमने नोट कर ही लिया है कि स्नेहक के रूप में और मेडिसिन बनाने में यूज़ किया जाता है, मोमबत्ती बनाने में, पैराफिन मॉन्क्स और कोलतार बनाने में, कोलतार से क्या सड़कें बनाई जाती है। इस प्रकार यहाँ पे देख रहे हैं कुछ बेसिक बातें आपने समझा। यहाँ पे एक वर्ड पूछ दिया जाता है, काला सोना जो है किसे कह दिया जाता है? काला सोना कहा जा रहा है, काला हीरा नहीं। काला हीरा तो हम बात कर रहे थे कोयले की, लेकिन काला सोना किसे कहा जाता है तो वो कह दिया जाता है, या द्रव सोना किसे कह दिया जाता है तो इसी पेट्रोलियम या क्रूड ऑयल को कह दिया जाता है। ठीक है, तो आपको काला सोना से अक्सर हम मिस्टेक करके आते, सीधा सीधा हम कोयला को टिक करके आते, लेकिन याद रखना काला हीरा इज इक्वल टू क्या बोलते हैं कोयला है, और दूसरा क्या है काला सोना अगर पूछा जाए तो सीधा सीधा आपको क्या टिक करना है, ये है पेट्रोलियम प्रोडक्ट। ये बातें सभी को क्लियर हुई, तो ये कुछ बेसिक बातें थी जिसे आपको आपने समझा। अब हम कार्बनिक यौगिकों में एक और महत्वपूर्ण कंपाउंड को देखते हैं, इसे कहते हैं हम अल्कोहल। अल्कोहल यहाँ पे हेडिंग पे देख पा रहे हैं, ये अल्कोहल से संबंधित कुछ बातें आपको ध्यान देनी है जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए अल्कोहल में सबसे पहले क्या होगा, हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ा होता है, OH समूह जुड़ा होता है, ये तो बहुत सामान्य बात है। मैथिल अल्कोहल का फॉर्मूला यहाँ पे देखिए सी एच थ्री ओ एच होता है। सिमिलरली एथिल अल्कोहल यहाँ पे देख रहे हैं, इसे एथेनॉल भी कहते हैं, सी टू एच फाइव ओ एच इसका फॉर्मूला होता है। मैथिल अल्कोहल को मेथेनॉल कहते हैं, एथिल अल्कोहल को हम एथेनॉल भी कहते हैं। फॉर्मूला आपको नहीं पूछेगा, आप इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इससे संबंधित जो बात महत्वपूर्ण बातें वो है, इसे और किस नाम से जाना जाता है, इसे मैथिल अल्कोहल को मेथेनॉल और वुड स्पिरिट के नाम से जाना जाता है। ये मेथेनॉल क्या होता है, एक ज्वलनशील पदार्थ है, फ्लेमेबल पदार्थ है, और यहाँ पे इसकी जो नेचर होती है वो क्या होती है, टॉक्सिक या विषैली होती है। ये बातें सभी को क्लियर हुआ। अब यहाँ पे ये टॉक्सिक है तो इसे ड्रिंकिंग में यूज तो नहीं कर सकते, शराब बनाने में, तो ये अंडरस्टूड होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या है, इसे किस रूप में प्रयोग किया जाता है, एक सॉल्वेंट के तौर पे प्रयोग किया जाता है, फॉर्मिक एसिड के निर्माण में प्रयोग किया जाता है, एंटी फ्रीजिंग पदार्थ के रूप में यूज किया जाता है। ये बातें आपकी मैथिल अल्कोहल से संबंधित आपको याद रहनी चाहिए। अब जब हम एथिल अल्कोहल की बात करते हैं, जिसे हम एथेनॉल भी कहते हैं, उसे हम एन अन अल्कोहल भी न कह दिया जाता है, इवन आप इसे स्पिरिट ऑफ वाइन भी कह सकते हैं।
अब यहाँ पे देखिए कि ये इसका प्रयोग जो है, जो ड्रिंकिंग के लिए बनाए जाने वाले जो वाइन होती है, शराब होती है, वो क्या होता है, एथिल अल्कोहल होता है, ठीक है। इवन जब हम जो क्लोरोफॉर्म आप जानते होंगे एक निश्चेतक है, इसके निर्माण में, एसिटिक एसिड के निर्माण में, आर्टिफिशियल रबड़, संश्लेषित रबड़, पेंट आदि के निर्माण में भी क्या प्रयोग किया जाता है, इसी एथिल अल्कोहल का प्रयोग किया जाता है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, आपके एग्जाम में पूछा है मैथिलेटेड स्पिरिट क्या है या परिशोधित स्पिरिट क्या है। तो देखिए ये आपके एक्चुअल में पीएससी व्यापम के क्वेश्चंस में आपको बता रहा हूं जो पूछा गया है। तो दो तीन बातों को आपको यहाँ पे ध्यान देना होगा। हम यहाँ पे पहली बात ये करेंगे कि एथिल अल्कोहल जिसे हम वाइन बनाने में प्रयोग करते हैं, इसका प्रयोग क्या होता है, उद्योगों में भी किया जाता है। तो इंडस्ट्री या उद्योग में जब प्रयोग किया जाएगा तो कम मात्रा में तो होगा नहीं, वो ज्यादा या भारी मात्रा में इसे प्रयोग किया जाएगा। तो इसके मिसयूज को रोकने के लिए हम उसमें क्या मिला देते हैं, या तो हम इसमें मेथेनॉल मिला देते हैं, या इसमें क्या मिला देते हैं, मेथेनॉल, मेथिल अल्कोहल मिला देंगे, या फिर हम उसमें एसीटोन मिला लेंगे, एसीटोन मिला देते हैं, या फिर हम पिरिडीन मिला देते हैं, ठीक है। तो मैथिल, इस प्रकार की चीजें जो है मैथिलेटेड स्पिरिट कहलाती है, ठीक है, मैथिलेटेड स्पिरिट कह कह दिया जाता है इसी एथिल अल्कोहल को, क्योंकि इसमें मेथेनॉल मिलाया जा रहा है। अब ध्यान देंगे, ये जो आप इसको जो है अब क्या कर रहे हैं आप, ये इसकी नेचर जो क्या हो गई, अब टॉक्सिक हो गई। अब टॉक्सिक यानी विषैली प्रकृति हो गई, तो अब इसका प्रयोग जो है ड्रिंकिंग के तौर पे नहीं कर सकते, यानी कि इसे क्या है, इसका मिसयूज रोक सकते हैं। तो यही आपके व्यापम पीएससी में पूछा जा चुका है हाल फिलहाल के एग्जाम में। ये बातें सभी को क्लियर हुई। अब यहाँ पे एक बात ध्यान दीजिएगा, एथिल और मैथिल अल्कोहल की ये नाम बड़े फेवरेट हैं, ये, ये पूछे ही जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, इसलिए केयरफुली से समझ लीजिए। अब बात करते हैं कुछ और नाम, जैसे कि हम क्या बात करते हैं, एक आप नाम सुने होंगे पावर पेट्रोल। पावर पेट्रोल क्या है, पावर पेट्रोल क्या है, जैसे आप पेट्रोल पंप में देखते हैं, जाते हैं तो वहां पे क्या होता है, पावर वर्ड लिखा होता है, उसका जो फ्यूल का जो प्राइस है एक्चुअल पेट्रोल के प्राइस से थोड़ा एक दो रुपया तीन रुपये ज़्यादा ही होता है, मतलब थोड़ा सा कॉस्टली होता है, क्योंकि हम देखते क्या है, ये जो होता है ज़्यादा पावरफुल होता है, क्योंकि हम क्या मिला देते हैं पेट्रोल में, petrol plus alcohol, petrol plus alcohol is equal to power petrol. ये क्या हो जाता है, पावर पेट्रोल बन जाता है, ठीक है, जिसकी जो है क्षमता बढ़ जाती है। तो ये अल्कोहल जो मिलाते हैं, ये क्या मिलाते हैं, एथेनॉल मिलाया जाता है, ठीक है। ये क्या मिलाया जाता है, एथेनॉल मिलाया जाता है। जैसे छत्तीसगढ़ सरकार हो चाहे भारत सरकार हो, वो क्या कर रही है कि इसके निर्माण को प्रोत्साहित कर रही है। तो ये एथेनॉल किस किस धान की भूसी धान से बना सकते हैं, गन्ने से बना सकते हैं, किसी भी सड़े गले पदार्थ से इसे बना सकते हैं, ठीक। लेकिन जिसकी मात्रा या उपलब्धता ज़्यादा है, ऑब्वियसली हम उसी का ही ज़्यादा उसे प्रोत्साहन देंगे ताकि ज़्यादा ज़्यादा बड़ी मात्रा में क्या है, एथेनॉल बन सके। तो ये बातें आपको ध्यान देनी है। अब देखो यहाँ पे आपको पूछ सकता है एब्सोल्यूट अल्कोहल क्या होता है।
एब्सोल्यूट अल्कोहल या हम कहते हैं परिशुद्ध अल्कोहल, ऐसा अल्कोहल जो पूरा शुद्ध हो, जिसमें जल बिल्कुल नहीं होता, उसे हम क्या कहते हैं, परिशुद्ध अल्कोहल कहते हैं। इसी प्रकार आपको रिफाइंड स्पिरिट कह दे देते हैं, जैसे उसमें मैथिलेटेड स्पिरिट देखे थे वैसे है ना, आ, जो है देखते क्या है, रिफाइंड स्पिरिट इसे कह देते हैं, परिशोधित जो है स्पिरिट कह देते हैं। जब इसी एथेनॉल में, किसमें, ये एथेनॉल में हम 5% क्या है वाटर मिला देते हैं तो उसे परिशोधित स्पिरिट कह देते हैं। सिमिलरली पावर अल्कोहल जो अभी हमने पढ़ा, पेट्रोल और एथेनॉल के मिश्रण से हम पावर अल्कोहल बनाते हैं। तो ये जो बातें हैं आपकी ये अल्कोहल से संबंधित हैं, जो आपके बड़े काम की चीज़ें हैं। इस अल्कोहल टॉपिक में और भी बहुत सारी बातें हैं जो हम पढ़ सकते हैं, लेकिन जैसे हमारा अप्रोच है प्रीलिम्स, तो इसलिए हम इतना ही पढ़ते हैं। तो आप दे-, ध्यान देते हैं कुछ और महत्वपूर्ण कार्बनिक यौगिकों को जो आपके हाल फिलहाल एग्जाम के लिहाज से महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे कुछ और कार्बनिक कंपाउंड में, जैसे मीथेन। मीथेन गैस का स्रोत क्या है? मीथेन गैस क्या है? पहली बात तो बायोगैस का मुख्य अवयव होता है मीथेन गैस, ठीक है। सी एच फोर इसका फॉर्मूला है। और कहाँ यूज की जाती है इसको, जो है ये बदबूदार होती है। अक्सर देखना गटर से जो बदबू अगर आती है या किसी कोई ऐसी जगह जहाँ पानी भरा हुआ है उसके पास से आप गुजरते हैं तो बड़ी अजीब सी स्मेल आती है, जो जो बदबू आती है वो कुछ नहीं है, ये मीथेन ही है। देखिए इसे और क्या देखते हैं, मीथेन की खास बात क्या है, ग्रीन हाउस गैस भी है। ग्रीन हाउस गैस आप सभी जानते होंगे, है ना। हमारा अर्थ का टेम्परेचर को क्या है एक सर्टेन लेवल पर एक निश्चित मात्रा में क्या है बढ़ाना, जिससे कि क्या है यहाँ पे अनुकूल वातावरण बन सके। याद रखिए मैं अनुकूल बोल रहा हूँ, फेवरेबल कह रहा हूँ। जैसे कि हम ये कहते हैं कि नहीं, अगर, अगर यहाँ इस पृथ्वी पर ग्रीन हाउस गैस ना हो तो क्या होगा, तो हमारा अर्थ का टेम्परेचर जो कितना है 15 डिग्री, 15 डिग्री सेल्सियस क्या है इसका एवरेज टेम्परेचर है, मीन टेम्परेचर है। ये कितना माइनस एटीन से लेके ट्वेंटी, माइनस ट्वेंटी तक डिग्री सेल्सियस तक चला जाएगा, जो बिल्कुल भी फेवरेबल कंडीशन नहीं कहा जाएगा। तो यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ का टेम्परेचर 15 डिग्री सेल्सियस एक औसत तापमान पृथ्वी का रखने के लिए ग्रीन हाउस गैस रिस्पॉन्सिबल है। पॉल्यूशन वाले टॉपिक में ऑलरेडी हम या वहाँ पे ग्रीन हाउस गैस से संबंधित कुछ बातें हमने यहाँ पे डिस्कस किया हुआ था, तो आप वहाँ उसे देख भी सकते हैं, ठीक है, इन्वायरमेंट के टॉपिक में। अब यहाँ पे देखते क्या है, यहाँ पे हमारा जो पर्पस है मीथेन को समझना। तो मीथेन क्या है और कहाँ पे, कोयले की खानों में, वायु के मिश्रण में ये होता है, है ना। तो जब जब क्या होता है कि कोयले खान में जब मीथेन और वायु के मिश्रण होता है तो वहाँ विस्फोट होता है। अक्सर देखना कि कोयले की खान में है ना क्या होती है, आग लग जाती है या विस्फोट वगैरह हो जाता है, डेथ हो जाती है, तो उसका उसे हम कहते हैं फायर डैम्प कहते हैं। जो आग लगना है, विस्फोट होना, उसे क्या कहते हैं, फायर डैम्प कहते हैं। इसी मीथेन का प्रयोग ईंधन के रूप में हो रहा है, बायोगैस में आप देख ही रहे हैं, ठीक है। मीथेन के स्रोत क्या कहें, ये तो डायरेक्ट आपके एग्जाम में पूछा गया है। मीथेन के स्रोत क्या कहें, धान के खेतों से, पशु वातावरण से, जितने भी कैटल्स होते हैं जो जुगाली करते हैं या जो पशु होते हैं वो अपने फीकल मैटर, अपशिष्ट पदार्थ के साथ एक गैस रिलीज करते हैं, वो मीथेन ही होता है।
दलदली क्षेत्रों में, है ना, मार्सी वेटलैंड क्षेत्रों में क्या बदबू अगर आ रही है तो वो दलदली क्षेत्रों में क्या है, वो मीथेन के कारण बदबू आ रहा है। कोयले के खदानों में ये ऑलरेडी हम नोट किए। तो ये है आपका एक पहला कंपाउंड जो आपको ये आपके एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, पीएससी व्यापम में। और उसके बाद क्लोरोफ्लोरोकार्बन अगर देखते हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन को हम फ्रीऑन भी कह देते हैं क्योंकि ये रेफ्रिजरेशन में इसे प्रयोग किया जाता है, है ना। आप देखो एक ग्रीन हाउस कार्बनिक यौगिक है, ठीक है, ये भी क्या है, ग्रीन हाउस जो है कार्बनिक यौगिक है तथा ओजोन क्षरण के लिए ओजोन डिप्लीटिंग एजेंट है। और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो होता है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है ओजोन परत संरक्षण के लिए जो तीन महत्वपूर्ण क्या हुए थे, सम्मेलन हुए थे, जिसमें वियना कन्वेंशन, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल और किगाली एग्रीमेंट, किगाली समझौता। तो उसमें जो है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या है, इस पर क्या है, इसके उपयोग को सीमित करने के लिए नियम बनाए गए थे कि इस पे क्लोरोफ्लोरोकार्बन पर, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। अब हम देखते हैं मस्टर्ड गैस को। तो मस्टर्ड गैस क्या है, देखो मस्टर्ड गैस क्या है, सामान्य ताप पर ये क्या है, रंगहीन गाढ़ा द्रव है। मस्टर्ड यानी सरसों, तो इसकी गंध क्या है, सरसों के तेल जैसी होती है, इसलिए इसे मस्टर्ड गैस कहते हैं, ठीक। और ये जहरीली गैस है, त्वचा पर फूल फफोड़े हो जाते हैं। और ये क्या है, प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटेन जर्मनी की सेना द्वारा ब्रिटेन के विरुद्ध में किया गया था, ठीक है। बस ये इस गैस का नाम याद रखें, मस्टर्ड गैस, ठीक है। प्रथम विश्व युद्ध में किस कौन सी गैस का प्रयोग किया गया था, तो ये पूछता है, तो यही है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, स्क्रीन में कुछ और बातें हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे दिया ऊपर में ल्यूसाइट। ल्यूसाइट क्या एक रंगहीन गंधहीन तैलीय द्रव्य है और इसका उपयोग क्या है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में रासायनिक हथियार के रूप में किया गया था। ये भी क्या है, त्वचा और आंखों पर फफोले उत्पन्न करता है। तो आपको यहाँ पे इस टाइप की चीजें जो है थोड़ा इंटरेस्टिंग टाइप की या थोड़ा नया टाइप का जो दिखता है एक्सपेरिमेंट या यूसेज, यही आपके पूछा पूछा जाता है। तो प्रथम वर्ल्ड वॉर में क्या मस्टर्ड गैस और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में क्या ल्यूसाइट यूज किया गया था, क्योंकि ये भी क्या है जो है दुष्प्रभाव डालता है, त्वचा और आंखों पर फफोले उत्पन्न करता है। उसके बाद देखो टीयर गैस, टीयर गैस आप जानते ही हैं, आंसू गैस छोड़े जाते हैं जब जहां पे भी थोड़ा उपद्रव होता है या फिर कहते हैं जो लाइक कह सकते हैं पब्लिक गैदरिंग हो जाती है किसी प्रकार के हुड़दंग की स्थिति में, यहाँ पे उसे लाइक उसे विभाजित करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, टीयर गैस छोड़ देते हैं। तो टीयर गैस जैसे ही छोड़ते हैं तो आंखों से आंसू आने लगते हैं और हम उस जगह से हम चले जाते हैं। तो इस प्रकार भीड़ को तितर बितर करने के लिए यूज किया जाता है। तो टीयर गैस क्या होता है, अविषैली गैस है, जो मतलब नॉन टॉक्सिक है, जो आंखों एवं नासिका में जलन पैदा करता है और पुलिस बलों के द्वारा इसे यूज किया जाता है। ये तो है ही। तो आंसू गैस का प्रयोग भी प्रथम विश्व युद्ध के समय में यूज किया गया था, इस बात को आपको ध्यान देना है।
क्लोरोफॉर्म जो एक निश्चेतक है, क्या है, वो रंगहीन वाष्पील गाढ़ा द्रव है। ये नहीं पूछता, लेकिन आपको इसमें क्या है, इस पर निश्चेतना यानी कि हम देखते हैं निश्चेतक के रूप में प्रयोग होता है, ये पूछा जाता है। उसका कलर क्या है, ये सब चीजें नहीं पूछता। क्लोरोफॉर्म का उपयोग जो हम देखते हैं शल्य चिकित्सा यानी कि ऑपरेशन करने में, एनेस्थीसिया के समय में यूज किया जाता है, तो अंडरस्टूड है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं प्रकाश, क्लोरोफॉर्म प्रकाश की उपस्थिति में एक गैस बनाती है। ये गैस बड़ा इंपॉर्टेंट है, फास्जीन गैस, इसलिए क्या होती है, है ना, इसे रंगीन बोतलों में भर के रखा जाता है। रंगीन बोतल हुआ, वहां पर सनलाइट नहीं पहुंच पाएगी, तो सनलाइट नहीं पहुंच पाएगी तो ये फास्जीन नहीं बन पाएगी, यानी फास्जीन को कार्बोनिल क्लोराइड भी कह दिया जाता है, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान देना है कि क्लोरोफॉर्म को रंगीन बोतलों में क्यों भरा जाता है, क्योंकि सूर्य प्रकाश के साथ रिएक्शन करके वो फास्जीन बनाती है। और इस प्रकार यहाँ पे क्या देख रहे हैं, ये आपका रंगीन बोतल पर भरे होने के कारण वहां पे सूर्य प्रकाश नहीं पहुंच पाती है। आयोडोफॉर्म, आयोडोफॉर्म क्लोरोफॉर्म जैसा ही है, है ना ये, लेकिन ये क्रिस्टली ठोस है और ट्राई आयोडोमीथेन नाम से भी जाना जाता है। ये क्या है, एंटीसेप्टिक के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। हम क्या देखते हैं, आयोडीन टिंचर डाल देते हैं कि नहीं, डेटॉल डाल देते हैं कि नहीं, तो ये क्या है, आयोडोफॉर्म ही है एक प्रकार का, ठीक है। तो खासकर आयोडीन से, आयोडीन सॉल्यूशन से उसे क्या है, आयोडोफॉर्म से उसे क्या है, हम क्या करते हैं वहां पे उसे एंटीसेप्टिक या जो बैक्टीरिया वगैरह तो उसे किल करने के लिए प्रयोग करते हैं। तो याद रखिएगा ये टिंचर आयोडीन वगैरह को। ये बातें समझ में आ गई आप सभी को। नेक्स्ट स्लाइड में कुछ और बातें देखते हैं जो आपके एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देखिए अगला क्या है आपका, कार्बन टेट्राक्लोराइड। कार्बन टेट्राक्लोराइड क्या है, फिर ये देखते हैं एक द्रव ही है, टेट्राक्लोरोमीथेन नाम से भी जाना जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट ये है इसका प्रयोग अग्निशामक, अग्निशामक के रूप में प्रयोग किया जाता है। क्या, टेट्राक्लोरो, टेट कार्बन टेट्राक्लोराइड, क्योंकि इसकी वाष्प क्या है, अज्वलनशील है और वायु से भरी होती है, तो आसानी से हम कहीं पे आग लग जाती है तो उसमें क्या है, इसे प्रयोग करते हैं। तो विद्युत के कई बार आग लग जाने पर भी इसे हम कार्बन टेट्राक्लोराइड का प्रयोग करते हैं। याद रखिएगा इसी टाइप के एप्लीकेशन पार्ट वाले कंटेंट आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो सामान्यतः दैनिक चीज, दैनिक गतिविधियों में या रेगुलर लाइफ में आप देखते क्या है, इस प्रकार की चीजें जो है प्रयोग की जाती हैं। इसके बाद देखते हैं मिथाइल आइसोसाइनाइट, साइनेट है, एम आई सी नाम से जानते हैं, ये बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछ चुका है, है ना। मिथाइल आइसोसाइनेट को मिक गैस नाम से भी जाना जाता है, है ना, मिक गैस नाम से जाना जाता है, क्योंकि भोपाल गैस ट्रेजेडी कब हुई थी, 2 से 3 दिसंबर 1981 में हुई थी। तो ये क्या है, भोपाल गैस कांड का जो है मुख्य जो टॉक्सिक जो कंपाउंड बना था उसका नाम क्या है, मिथाइल आइसोसाइनेट। नेट टमाटर के टब वाला याद रखना, आपको साइनाइड नहीं कर देना है, मिथाइल आइसोसाइनेट। दिन याद रखेंगे, ये है 2 से 3 दिसंबर 1981, है ना। ये बेसिकली एक पेस्टिसाइड बनाने वाली कंपनी थी, यूनियन कार्बाइड कंपनी, है ना। तो यहाँ पे क्या देखते हैं, वो क्या है, लाइक मध्यवर्ती रसायन है। तो ये जो है बन गया था, जो टॉक्सिक था, हजारों लोग इसमें जो है इनकी डेथ हो गई थी, ठीक है। और उसका जो फाउंडर था उस कंपनी का, वो देश छोड़ के भाग गया था, ठीक है। अब यहाँ पे काम की चीज़ क्या है, ये गैस बड़ी काम की चीज़ है, वो डेट काम की चीज़ है। एथिल अल्कोहल, एथेनॉल हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, मैं इसे स्किप कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसका निर्माण जो है विलायक है, किसमें प्रयोग किया जाता है, बस इसे देख लीजिए किसमें प्रयोग किया जाता है, इसमें देख लेते हैं अगर। तो यहाँ पे देखिए Tincture, iodine, cough syrup, tonic आदि में इसे क्या है, एथिल अल्कोहल को यूज कर देते हैं। और जैसे हमने पहले भी देखा इसके पहले के स्लाइड्स में कि यह इसकी नेचर क्या होती है, विषैली नहीं होती। विषैली कौन सी होती है, मैथिल अल्कोहल होती है। तो अक्सर सुनते हैं ना विषैली शराब से डेथ हुई, तो जनरली क्या होता है, वो जो उद्योग वाला होता है या तो उसको पी लेते होंगे जो थोड़ा मैथिलेटेड होता है, एसीटोन वगैरह पिरिडीन वगैरह मिला देते हैं, या कई बार क्या होता है कोई मैथिल अल्कोहल को भी पी लेते हैं, तो उस केस में क्या उनकी डेथ वगैरह होती है, ठीक है। और सामान्यतः इसके तो एथिल अल्कोहल या मैथिल अल्कोहल की बनाने की विधि बहुत सरल विधि है। अगर सामान्यतः भी देखा जाए तो जैसे छत्तीसगढ़ में महुआ है ना, महुआ बहुत ज़्यादा कॉमन मिलता है, मध्य प्रदेश में महुआ मिलता है, बिहार वाले रीजन में भी मिलता है, तो यहाँ पे इसके है ना प्रयोग किए जाते हैं। उड़ीसा क्षेत्र में भी यहाँ पे मतलब इसे यूज़ किया जाता है, बहुत आसानी से इस प्रकार से अल्कोहल बनाते हैं। लेकिन अल्कोहल का अगर वो मैथिल अल्कोहल बन गया एथिल अल्कोहल की जगह, तो फिर वो टॉक्सिक हो जाएगा और उसे पी देते हैं तो फिर डेथ होती है। बट अब यहाँ पे आगे देखते हैं ग्लिसरीन या ग्लिसरॉल है ना, यहाँ पे देखिए शांत सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड के मिश्रण डालने पर नाइट्रोग्लिसरीन बनता है या टीएनजी ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन बनता है, जो एक क्या है विस्फोटक होता है, इसे नोबेल का तेल भी कहते हैं। तो नोबेल का तेल सीधा सीधा पूछेगा तो याद रखना ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन टीएनजी किसके किसके सहयोग संयोग से बना है, Acid H two S O four sulphuric acid और नाइट्रिक एसिड, इसके सहयोग से बना है, ठीक है, एक विस्फोटक होता है, ठीक है। और यहाँ पे एक, एक चीज याद रखिएगा, हम प्रीवियस क्लास में पढ़े अम्लराज या एक्वारेजिया, तो वो किसके किसके मिश्रण से होता है, आप तुरंत कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, क्योंकि ये ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं प्रीवियस क्लास में। तो एक्वारेजिया अम्लराज से संबंधित है और यहाँ पे देखते हैं नोबेल का तेल ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन से संबंधित है। दोनों ही क्या है, दो ऐसे एसिड से संबंधित है जो आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। तो हमको क्या है, क्या करते हैं, ग्लिसरॉल में इसको मिला देते हैं ये दो अम्ल को, तो वो फिर टीएनजी बन रहा है और वहां पे सिर्फ दो अम्लों के संयोजन से बना है। जल्दी लिख कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि अम्लराज या एक्वारेजिया कौन कौन से मिश्रण का आ, जो है संयोजन होता है, ठीक। ये बातें समझ में आ गई। अब ग्लिसरॉल का प्रयोग तो हम कई तरह से करते हैं, ग्लिसरॉल का प्रयोग अलग है, टीएनजी का प्रयोग अलग है, याद रखिएगा। ग्लिसरॉल हर जो ग्लिसरीन, जैसे अभी ठंड का सीजन चल रहा है तो इसमें क्या है, स्किन को फटने से बचने के लिए उसके ऊपर ग्लिसरीन हम लगा सकते हैं, ठीक है। ग्लिसरीन और थोड़ा पानी लगा के भी यूज़ करें तो आपके स्किन के ऊपर एक लेयर बन जाता है, जिसमें कि आपको स्किन को फटने से आप बचा सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे टीएनजी जो प्रयोग किया जाता है तो ये अलग है, जो एक विस्फोटक के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक। इसके अलावा देखो प्लास्टिक, कृत्रिम रेशा, खाद्य जो है प्रिजर्वेशन, स्नेहक, एंटीफ्रीजिंग बनाने में, में भी ग्लिसरॉल का प्रयोग करते हैं। तो कंफ्यूज नहीं होना है, ग्लिसरॉल का अलग है, टीएनजी का प्रयोग अलग है। मैं क्लियर क्लियर ये आपको बता दिया। अब देखो टीएनटी, वो टीएनजी था, ये टीएनटी, टीएनटी का फुल फॉर्म ये पूछता भी है। सबसे पहले याद देखिए ये एरोमेटिक जो है कार्बनिक यौगिक है, यानी कि ये सुगंध वाला है या दुर्गंध वाला, गंध आएगा उसे एरोमा यानी एरोमेटिक यौगिक है। और टालवीन के नाइट्रीकरण के द्वारा जो तैयार होता है वो एक विस्फोटक पदार्थ होता है ट्राई नाइट्रोटॉलविन। तो टालवीन के नाइट्रीकरण से, टालवीन के नाइट्रीकरण से ट्राई नाइट्रोटॉलविन, तो ये भी क्या है, एक विस्फोटक है, ठीक। आरडीएक्स का नाम आप सभी जानते होंगे। आरडीएक्स जो है रिसर्च डिपार्टमेंट एक्सप्लोसिव, इसका फुल फॉर्म है, बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा, लेकिन ये याद रखिएगा आरडीएक्स का फुल फॉर्म पूछ सकता है आपको। ये क्या है, अति विस्फोटक पदार्थ है। अक्सर हम जो टेररिस्ट, टेररिज्म एक्टिविटी में या फिर क्या देखते हैं कई बार आ, कहना चाहिए देश विरोधी चीजों में इसे क्या है, आरडीएक्स का प्रयोग जो है टेररिस्ट करते हैं, है ना। इसका रासायनिक नाम एक और नाम भी है साइक्लोट्राइमेथिलीन ट्राई ट्राइनाइट्राएमीन, ठीक है। इतना डिफिकल्ट नाम नहीं पूछता, लेकिन याद रखना ये नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आरडीएक्स। अगर फिर से मान लो वो ऑप्शन नहीं दिखा तो इसको जरूर ढूंढना है, ढूंढना है। साइक्लो वर्ड आ रहा है, ट्राईमेथिलीन आ रहा है, ट्राई नाइट्राएमीन आ रहा है, तो नाइट्री नाइ, नाइट्राई नाइट्रीकरण से हम करते हैं यहाँ पे नाइट्राएमीन, ठीक है। तो इस प्रकार की चीज़ें आपको यहाँ पे याद रखना है, थोड़ा डिफिकल्ट नेम है, एक बार अच्छे से देख लीजिए आप, है ना, साइक्लो ट्राईमेथिलीन ट्राई नाइट्राएमीन, ठीक। इसे और अन्य नामों से भी जानते हैं, जैसे कि साइक्लोनाइट, हेक्सोजेन, टी फोर क्या है, ये सब क्या है आरडीएक्स के नाम है। और इसका प्रयोग क्या है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में बड़े लेवल पर किया गया था क्योंकि ये विस्फोटक है, ठीक। कुछ और नाम है देख लेते हैं, ये डिफिकल्ट लिस्ट बिल्कुल नहीं है, दैनिक जीवन में प्रयोग किए जाने वाली या हम देखते हैं सरकारों के द्वारा प्रयोग की जाने वाली या महत्वपूर्ण घटनाओं में जो प्रयोग की जाने वाली लिस्ट है, इसलिए इस लिस्ट को जरूर देखें, आपको डेफिनेटली बहुत सारे एग्जाम में इसका फायदा होगा। तो यहाँ पे देखते क्या है, अगला है फार्मिक एसिड। तो फार्मिक एसिड एसिड वाले हम कवर कर ही लिए, मेथनोइक एसिड भी कहते हैं, जिसे चींटी, बिच्छू, ततैया वगैरह जो होता है, मधुमक्खी के काटने में दर्द होता है ना, तो क्या है, फार्मिक एसिड के कारण होता है। फार्मिक एसिड क्या है, का उपयोग क्या होता है, चमड़ा शोधन में, रबर उद्योग में, कपड़ा उद्योग में भी किया जाता है। इस बात को ध्यान देंगे। एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड क्या जो है इसे भी हम पढ़ चुके हैं। विनेगर में पाए जाने वाला जो है मतलब अल्टीमेटली जो है उसका ज़्यादा डाइल्यूट फॉर्म हम क्या है सिरका कह देते हैं, ठीक है। सिरका में जैसे क्या है देखते हैं क्या है, सिरका एसिटिक अम्ल का छः से दस प्रतिशत जलीय विलयन होता है, है ना। एसिटिक एसिड में छः से दस प्रतिशत या दस प्रतिशत पानी मिला दो तो वो क्या बन जाएगा, विनेगर या सिरका बन जाएगा, ठीक है। और जैसे चाइनीज फूड वगैरह में इसी सिरका को तो यूज़ कर लेते हैं अक्सर, हम देखते हैं। तो अब इसका प्रयोग देखो सेल्यूलोज एसीटेट, धातु एसीटेट, एसीटोन आदि में बनाने में प्रयोग किया जाता है। एक अल्टीमेटली एक सॉल्वेंट है कह दीजिए सीधा सीधा। और बहुत सारे अम्लों के निर्माण में क्या है प्रयोग किया जाता है। ध्यान देंगे फॉर्मिक एसिड एसिटिक अम्ल की अपेक्षा अधिक शक्तिशाली होता है, तो याद रखना ये जो है ज़्यादा पावरफुल है than this acetic acid. Similarly lactic acid, ये भी हम एसिड में पढ़ चुके हैं, दूध में पाए जाने वाली लैक्टिक जो है लैक्टिक एसिड जो है पाया जाता है, ठीक है। लैक्टोज को लैक्टोबैसिलस जीवाणु द्वारा हम लैक्टिक एसिड बदल को दूध में दही में परिवर्तन किया जाता है, वो क्या है आपका ये लैक्टोबैसिलस जीवाणु है, ठीक, जो दूध को दही में बदल देता है, ठीक। अब सीधा सीधा क्या देते हैं एस्पिरिन। एस्पिरिन क्या है, एक दर्द निवारक औषधि की आपकी पीएससी में पूछ चुका है। एस्पिरिन क्या है, जिनका ब्लड जैसे हो जाता है, कई बार देखना कि पैरालिसिस वगैरह आ जाता है, लकवा जैसी शिकायतें आ जाती हैं, तो वो जो मेडिसिन खाते हैं एस्पिरिन होता है, उसमें आप उसका कंपोजिशन देखेंगे उसमें एस्पिरिन होता है जो खून को पतला करता है, तो आसानी से फिर फ्लो हो जाता है, ठीक, किसका, ब्लड का। तो एस्पिरिन क्या है, दर्द निवारक औषधि है। एस्पिरिन का प्रयोग जो है बुखार में एंटीपायरेटिक के रूप में भी प्रयोग किया जाता है, तो रक्त को पतला करने में भी प्रयोग किया जाता है, ठीक। यूजिनॉल, ये यूजिनॉल भी देखो, लौंग आप जानते होंगे, लौंग खाने पर एक डिफरेंट टाइप का टेस्ट आता है, और अक्सर किसी का दांत दर्द हुआ आप लौंग चबा लो तो क्या होता है, आपको थोड़ा रिलीफ मिल जाता है। तो लौंग का तेल एक्चुअल में वो क्या होता है, उसमें यूजिनॉल होता है। यूजिनॉल क्या है, प्राकृतिक दर्द निवारक है, और लौंग के तेल में प्रयोग मात-, प्रचुर मात्रा में पाया जाता है दांतों के दर्द में, इसीलिए हम लौंग चबाने पर हमको क्या है, हमको थोड़ा फायदा होता है। ये बातें क्लियर हो गई। एक लास्ट लिस्ट देखिए, कुछ और इंपॉर्टेंट है इसमें। तो देखिए यहाँ पे इस लिस्ट में फिर से देखते हैं क्या है कि एस एस्पेरेटम या एस्परेटम, ये क्या है, एक कृत्रिम मधुर है, बहुत ज़्यादा मीठा होता है क्योंकि सुक्रोज और चीनी के स्थान पर इसे हम प्रयोग करते हैं, ठीक है, और ये पेय पदार्थों में प्रयोग कर देते हैं। याद रखिएगा चीनी से 200 टाइम्स ज़्यादा मीठा होता है। उसके बाद देखिए यूरिया बहुत कॉमन चीज़ है, N H two C O N H two है ना, दो एमाइड ग्रुप इसमें जुड़ा हुआ है, ठीक है।
इस बात में ध्यान दीजिएगा, N H two C O N H two इसका फॉर्मूला भी पूछ सकता है क्योंकि यूरिया बहुत कॉमन चीज है, फर्टिलाइजर के रूप में, उर्वरक के रूप में यूज किया जाता है। और याद रखिए ऐसा कौन सा यौगिक है जो प्रयोगशाला में सबसे पहले बनाया गया था, पहली कौन सी कार्बनिक यौगिक है प्रयोगशाला में बनाया गया था, तो ये ही वो कार्बनिक यौगिक है यूरिया, जिसको प्रयोगशाला में पहली बार बनाए थे। ठीक, इस बात को आपको ध्यान देना है। और यहाँ पे देखते क्या है, सफेद क्रिस्टली, यूरिया का कलर व्हाइट होता है, क्रिस्टली होता है, नाइट्रोजन युक्त होगा क्योंकि नाइट्रोजन इसमें एमाइड फॉर्म जुड़ा ही हुआ है। और इसमें क्या है, 46.6% नाइट्रोजन पाया जाता है। ये भी आपके पीएससी का एग्जैक्ट क्वेश्चन है। यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना होता है, सीधा सीधा आपके पीएससी में एग्जाम में पूछा गया है प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स में, है ना। जो डिफरेंट टाइप के अलग-अलग पेपर होते हैं ना, जैसे कि असिस्टेंट डायरेक्टर का पेपर हो गया या किसी विशेष, अ, एग्जाम को लेकर, विशेष प्रकार के पोस्ट को लेकर जो, अ, पेपर्स लिए जाते हैं, तो वहां पे यही पूछा गया है यूरिया का, यूरिया में नाइट्रोजन का परसेंटेज कितना है। तो ये याद रखना 46.6%। इसीलिए मैं इस कंटेंट को आपके लिए शामिल किया हूँ। देन इसका देखो, फर्टिलाइजर के रूप में यूज किया जाता है। हमारे यूरिन में क्या होता है, ह्यूमन बींग्स की यूरिन में क्या होता है, यूरिया और यूरिक एसिड दोनों होता है। तो यूरिया, यूरिक है ना, यूरिक एसिड, तो यूरिया तो पाया जाता है। और जनरली देखना जो यूरिनल होता है, यूरिनल के आसपास जब जाते हैं तो बहुत बदबू आती है। क्यों आती है कि क्योंकि सबसे पहले तो यह यूरिया और यूरिक एसिड का ब-, जो है उत्सर्जन हो जाता है। दूसरा, जब वो वायु के कांटेक्ट में आती है, है ना, तो हवा के संपर्क में आने पर अमोनिया गैस बनाती है। तो अमोनिया गैस आने के कारण जो है, है ना, यूरिनल के पास तीखी दुर्गंध आती है। इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। क्या बन रहा है, अमोनिया। यूरिया का उत्पादन कैसे करते हैं, अमोनिया और कार्बन डाइऑक्साइड की क्रिया द्वारा करते हैं, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। अब यूरिया को कार्बामाइड भी कहते हैं, दो एमाइड फॉर्म जो है जुड़ा हुआ है। यूरिया में नाइट्रोजन की उपस्थिति एमाइड के रूप में होती है, इस बात को आपको ध्यान देना है। अब देखो, जैसे हम वहां अम्ल राज पढ़े थे, यहाँ पे देखिए रानी पढ़ रहे हैं, queen of chemicals. Queen of chemical किसे कहते हैं, बेंजीन को, ठीक है। रसायनों की रानी कौन है, आपका बेंजीन है। इस बात को ध्यान देंगे। इसकी खोज किसने की थी, माइकल फैराडे ने की थी। और बेंजीन का प्रयोग प्लास्टिक और रंजक, है ना, रंजक यानी कलरिंग करना, औषधियां, डीडीटी आदि बनाने में प्रयोग किया जाता है। डीडीटी क्या है, आपके एग्जाम के लिए फेवरेट हो सकता है, पहले भी पूछ चुका एग्जाम में। Dichloro diphenyl trichloroethane, difficult नाम है बट याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। आपके टेंथ के लेवल का ही हम साइंस पढ़ रहे हैं, बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, ये बहुत काम की चीज है।
डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोएथेन, ये क्या है आपका डीडीटी है। और ये क्या है, एक अनिम्नीकारक है, जल में घुल, जो है अघुलनशील होता है। तो ये क्या देखते हैं, बेसिकली कीटनाशक के तौर पे इसे यूज किया जाता है। तो एक समय में डीडीटी का प्रयोग जो है मच्छरों के लार्वा को मारने में कीटनाशक के रूप में इसे प्रयोग किया जाता था। कुछ समय बाद मच्छर जो है इसके प्रति रेजिस्टेंस हो गए, है ना। आप क्या देखते हैं अभी जो है देखा जाए तो ये डीडीटी का जो प्रभाव है थोड़ा सा कम हो चुका है, क्योंकि जो चीज जिस पर छिड़काव कर रहे थे उसके प्रति रेजिस्टेंस होने लगे हैं, ठीक है। और यहाँ पे इसके नेगेटिव इम्पैक्ट के कारण इसका जो है हम प्रयोग भी क्या है सीमित कर दिए, काफी इस पे बैन लगा दिए हैं, ठीक है। ये बातें सभी को क्लियर हुई। तो ये कुछ कार्बनिक यौगिक थे। अब क्या देखते हैं हम, हम क्या देखते हैं साबुन और अपमार्जक। साबुन और अपमार्जक को क्या है ये साबुन और अपमार्जक यानी सोप और डिटर्जेंट। ये टॉपिक आपको ध्यान दीजिए, यहाँ से भी क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। तो पहले ही क्या है आपको सीधा सीधा यहाँ पे दे, देखते हैं साबुन से मैल क्यों निकल जाते हैं, किसके कारण होता है। तो एक संरचना बनती है, इसे हम कहते हैं मिसेल या मिसेली संरचना के कारण ऐसा होता है। तो क्या देखते हैं, जब साबुन किसी लंबी श्रृंखला वाले उच्च वसीय अम्ल के सोडियम और पोटेशियम लवण है। काम की चीज क्या है, उच्च वसीय अम्ल का सोडियम और पोटेशियम लवण। क्या क्या, सोडियम और पोटेशियम लवण उच्च वसीय अम्ल का। दूसरा देखते क्या है, किसी वसा या तेल जो क्या होगा, उच्च वसीय अम्ल होगा का कास्टिक सोडा। कास्टिक सोडा हम पढ़ चुके हैं पहले, तुरंत कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कास्टिक सोडा का फॉर्मूला, ठीक है। कास्टिक सोडा और कास्टिक पोटास दोनों का फॉर्मूला आप लिख के मुझे बताइए, क्योंकि प्रीवियस क्लास में ही हम इसे कवर किए थे, ठीक। तो जब कास्टिक सोडा के विलयन से क्रिया कराते हैं तो उसके क्या है, उच्च वसीय अम्ल के सोडियम लवण बन जाता है, है ना, तथा ग्लिसरॉल बनाते समय या तथा ग्लिसरॉल बनता है, और यह प्रक्रिया क्या होती है, साबुनीकरण। हमारे पास यूज क्या हो रहा है, उच्च वसीय अम्ल, सोडियम और पोटेशियम क्या है, हम लवण लेते हैं, तो जब रिएक्शन कराते हैं कास्टिक सोडा के प्रेजेंस में, उसे रिएक्शन कराते हैं तो वसीय अम्ल का क्या है, सोडियम लवण बनता है या पोटेशियम लवण भी बनता है, ठीक। इस बात को ध्यान देंगे। तो जब हम पोटेशियम लवण ये देखते क्या है, जब एक दो प्रकार के साबुन होगा, एक नहाने या स्नान वाला साबुन होगा, एक जो है कपड़े धोने वाले साबुन होंगे। तो जब क्या देखते हैं, साबुन बनाते समय जब हम कास्टिक पोटास का प्रयोग करते हैं तो क्या होता है, वो नहाने का साबुन बनता है, जो जो उस समय लवण बनेगा पोटेशियम लवण बनेगा, और सॉफ्ट साबुन कहते हैं, है ना, मतलब मृदु साबुन होगा। तो ये क्या होगा, नहाने के लिए प्रयोग होगा। तो आपको ये पूछा जाता है सोडियम लवण पोटेशियम लवण क्या उसमें क्या मिलाया जाता है, ठीक है, इस बात को ध्यान देंगे। लेकिन जब कठोर साबुन जो बनाया जाता है, जो कपड़े धोने में प्रयोग किए जाते हैं, जिसमें सोडियम लवण उपस्थित होते हैं, तो ये क्या है आपका, क्या हो जाता है आपका कठोर साबुन यूज किया जाता है और इसका प्रयोग क्या कर देते हैं, कपड़े धोने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। तो याद रखेंगे इसमें कास्टिक पोटास और इसमें क्या है, कास्टिक सोडा, ठीक है, इस प्रकार इसमें याद रखें। अब देखते हैं साबुन की क्रियाविधि। तो साबुन की क्रियाविधि को देखते हैं क्या है, इसमें दो ग्रुप होता है, एक वसा स्नेही ग्रुप होता है और एक जल स्नेही ग्रुप होता है। जो है ना, मतलब जल स्नेही मतलब जो जल के प्रति आकर्षित होता है। तो यहाँ पे देखिए कि वसा स्नेही क्या होता है कि साबुन में उपस्थित हाइड्रोकार्बन का वह भाग जो जल को प्रतिकर्षित करता है, है ना, तो वो क्या है, वसा स्नेही हो जाता है और ये नॉन पोलराइज जो है कंपोनेंट है, अध्रुवी घटक है। लेकिन जल स्नेही में क्या है, साबुन का दूसरा भाग ऐसा होता है जो जल के अणु की ओर आकर्षित होता है और वो सब मिलके क्या बनाते हैं, साबुन के अणु की संरचना, मिसेली संरचना बनाते हैं, जिसमें मैल फंस कर जो है बाहर निकल जाता है। मैं मिसेल की संरचना को नहीं बताना चाह रहा हूं, ठीक है, फिर से आप इस पॉइंट को समझिए। बस दो पॉइंट होता है, एक पॉइंट होता है जल स्नेही, एक होता है वसा स्नेही। जल स्नेही जल को आकर्षित करेगा और वसा स्नेही जो है जल को प्रतिकर्षित करेगा और यहाँ पे एक अध्रुवी घटक बन जाता है। जब एक संरचना बनती है मिसेल संरचना, उसमें फंस कर क्या है, कपड़े अलग हो जाते हैं, ठीक है। आपको ये ध्यान दीजिएगा, ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये मेंस में भी है तो इसकी क्रियाविधि को और ज़्यादा डिटेल पढ़ने की जरूरत नहीं है, मेंस के समय में इसे जरूर पढ़ेंगे। तो ये बातें हैं। अब इसमें क्या देखिए, अब क्या होता है, हम थोड़ा सा अपमार्जक को भी देख लेते हैं ताकि चीजें और ज्यादा क्लियर हो जाए। अपमार्जक या डिटर्जेंट you use करते हैं, तो डिटर्जेंट को यहाँ पे देखते हैं क्या है कि अपमार्जक या डिटर्जेंट देखते हैं, साबुन क्या है, कठोर जल में उपस्थित कैल्शियम और मैग्नीशियम लवणों से क्या करता है, क्रिया करता है। किसके किसके कारण, प्रीवियस क्लास में मैंने जल की कठोरता बताया था, जिसमें कि कैल्शियम मैग्नीशियम आयन के है ना, क्लोराइड, सल्फेट और बाइकार्बोनेट क्या होते हैं, लवण होते हैं, उसके कारण जल की कठोरता होती है, ठीक है। जल, मृदु जल, कठोर जल की बातें ऑलरेडी डिस्कस की जा चुकी हैं, इसलिए मैं उसे दोबारा नहीं बता रहा हूं। आप प्रीवियस क्लास देख लीजिए, उसे ज़्यादा उसमें बेहतर तरीके से क्लियर होगा, क्योंकि वो भी आपके पीएससी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो उसके लास्ट क्लास में इस सेशन के आप देखेंगे पूरा जल के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पे क्या करते हैं कि जब क्या होता है कि कौन सा पानी झाग नहीं देता, तो कैल्शियम मैग्नीशियम लवणों के कारण सल्फेट, कार्बो, बाइकार्बोनेट और क्लोराइड लवणों के कारण, सॉल्ट के कारण जो है वो कठोर जल में क्या होता है, झाग नहीं देता। तो वहां पे हम क्या करते हैं, हम क्या यूज कर सकते हैं, हम डिटर्जेंट यूज कर सकते हैं, क्योंकि वो थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का होता है। तो क्या होता है ये डिटर्जेंट, देखिए अपमार्जक, अपमार्जक यानी कि डिटर्जेंट, वो क्या है, कार्बोक्सिलिक अम्ल श्रृंखला के अमोनियम एवं सल्फोनेट लवण है। किस किस के? अमोनियम एवं सल्फोनेट लवण है। और ये कठोर जल में क्या क्या प्रेजेंस है, कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयनों के साथ जो प्रेजेंस है उसके साथ मिलके अघुलनशील पदार्थ बना, अघुलनशील पदार्थ नहीं बनाते, है ना, यानी कि वो हम कहते हैं घुल जाता है और आसानी से कठोर जल क्या है, प्रभावी बने रहते हैं। सामान्यतः हम क्या देखते हैं, घुलनशील नहीं होता जिसके कारण झाग नहीं बन पाता, लेकिन जब हम यहाँ पे यूज क्या कर रहे हैं, अमोनियम और सल्फोनेट के लवण, तो वो क्या करते हैं, घुलनशील हो जाता है और कठोर पदार्थ, कठोर जल में भी ये प्रभावी बन जाता है। तो अब क्या ध्यान दीजिएगा, आपको डिटर्जेंट बनाने के लिए क्या चाहिए, सीधा सीधा पहले देखिए लंबी श्रृंखला वाला हाइड्रोकार्बन, जैसे कि आप कार्बोक्सिलिक अम्ल है ना, सल्फ्यूरिक अम्ल और सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, ठीक है। तो ये जो है आपको चाहिए होता है, ये तीनों चीजें आपके एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रकार यहाँ पे इतनी बातें आपके लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट और काम की चीजें हैं। आगे कुछ और बातों को देखते हैं। अब हम देखते हैं बहुलक को, बहुलक यानी पॉलीमर को। तो अपने नाम बहुलक क्या है, ये उच्च जो है कार्बन के जो है उच्च श्रृंखला वाले क्या होते हैं, यौगिक होते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे बहुलक क्या है। बहुलक बेसिकली जैसे हम इसका डिफरेंट टाइप के टाइप्स देखते हैं तो रेखिक बहुलक या लीनियर पॉलीमर होता है जो लंबी और रेखीय श्रृंखला वाली होती है। इसमें देखते हैं इनकी डेंसिटी बहुत हाई होती है, इसे पॉलीथीन, पीवीसी, आपको पॉली जैसे पॉलीथीन वर्ड किसे पूछा जाए, पॉलीएथिलीन, ठीक है, एथिलीन का जो है बड़ी लंबी श्रृंखला, तो पॉली वर्ड आ रहा है लंबी या बड़ी के लिए, तो पॉलीएथिलीन या पॉलीथीन कह देते हैं। पीवीसी आपने नाम सुना होगा, पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड, यहाँ पे इसका तो फुल फॉर्म ही पूछ देते हैं। वैसे ब्रांच वाले जो पॉलीमर होते हैं इसमें क्या है, रेखी श्रृंखला में कुछ शाखाएं भी होती हैं, जैसे ये रेखी श्रृंखला है, इसमें ब्रांच ब्रांच भी मान लो आ गया तो उस केस में क्या है, इसे हम कहते हैं शाखित ब्रांच जो है, ब्रांच चेन पॉलीमर, जैसे निम्न घनत्व वाली पॉलीथीन, ठीक। वैसे ही क्या होता है, एक जाल क्रम या तिर्यक बंधित जो है बहुलक होता है, इसमें भी क्या है, रेखी बहुलक श्रृंखला में बीच बीच में क्या है, प्रबल जो है कोवैलेंट बॉन्ड जो है आ जाते हैं, ठीक है, सहसंयोजक बंध आ जाते हैं। जैसे बैकेलाइट, मेलामाइन है ना, मेलामिन हो गया, मेलामाइन है, ये सब क्या है आपके तिर्यक संबंधित या जालक्रम टाइप के क्या है बहुलक है। ये किसके बेस पे आधारित है, संरचना के बेस पे आधारित है। इसके बाद अगर आप देखते हैं आगे कुछ और नाम है जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, वो नाम है देखिए यहाँ पे कि योगज, योगज बहुलक क्या है, योगज बहुलक क्या है, यहाँ पे योगज बहुलक क्या है, एकलक अणुओं के, एकलक यानी मोनोमर, मोनक मोनोमर बहुत सारे जब बन जाएंगे तो पॉलीमर बन जाएगा, तो यहाँ पे क्या है, उनके जोड़ने से क्या बनेगा, है ना, वो क्या है आपका योगज बहुलक बनेगा, ठीक है। तो जैसे कि इसी को हम किसके आधार पे डिवाइड कर रहे हैं, ये इसके जो है कितने जो है पुनरावृत्ति किसकी है, रेपिटेशन किसका हो रहा है उसके बेस पे। इनके नाम जो है आपकी उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, समबहुलक, सह, सहबहुलक, आप इसको स्किप कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट में देखिए फिर से कंडेंसेशन जो है पॉलीमर, ये पूछा जाता है आपकी संघनन बहुलक क्या है। तो संघनन बहुलक क्या है, बहुलकन है ना, बहुलकन अभिक्रियाओं में क्या है, लघु अणुओं जैसे जल, अल्कोहल, हाइड्रोजन क्लोराइड आदि का हम क्या करते हैं, आदि का निराकरण करते हैं, ठीक है। तो इस बहुलकन प्रक्रिया में कंडेंसेशन जो होता है, वृद्धि बहुलक भी जिसे कहते हैं, है ना, इसमें क्या करते हैं, जल, अल्कोहल, हाइड्रोजन क्लोराइड आदि जिसका हम क्या करते हैं, निराकरण करते हैं। जैसे कि आपको कहना चाहिए इसमें पॉलीमराइजेशन होता है, जिसके कारण जो है एक बड़ी श्रृंखला वाला क्या बनता है, आपका नया प्रकार का बहुलक बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसे भी थोड़ा कुछ खास इसमें नहीं है, यहाँ पे इस टॉपिक में या इस स्लाइड में आपके लिए इंपॉर्टेंट कंटेंट है। तो देखिए इसमें क्या है, इंपॉर्टेंट कंटेंट क्या है, एक होता है इलास्टिक पॉलीमर, प्रत्यास्थ बहुलक, ठीक है। ऐसी बहुलक की श्रृंखलाएं जो आपस में दुर्बल आंतरा अणु बलों से जुड़ी होती हैं, तो वो क्या कहलाते हैं, प्रत्यास्थ होती है। इलास्टिसिटी ऐसे खींच सकते हैं इसके कारण, क्योंकि दुर्बल बंध से बंधे हुए हैं, तो यहाँ पे इसमें जो दुर्बल बंध होते हैं यही इसको जो इलास्टिसिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। एग्जाम्पल क्या है, ब्यूना एस, ब्यूना एन और नियोप्रीन। ये आपके एग्जाम में पूछा जाता है इलास्टिक पॉलीमर क्या है, तो ब्यूना एस, ब्यूना एन और नियोप्रीन। इसी प्रकार रेशा या फाइबर आप सुनते हैं, रेशा एक प्रकार का धागे बनाने वाला ठोस है जो उच्च और प्रबल अंतरा आणविक बल देते हैं, ठीक है। नायलॉन 66 पॉलिस्टर क्या है, है ना, पॉलिस्टर से कपड़े बनाए जाते हैं, नायलॉन से भी बन जाता है, नायलॉन का और भी दूसरा यूज होता है। तो इसमें क्या है, ये क्या है, उच्च और प्रबल इंटर अंतरा अणुक बलों से ये क्या जुड़े होते हैं। ताप सुघट्य बहुलक, ये रेखी और लंबी श्रृंखला के अणु होते हैं जो गर्म करने पर मृदु हो जाते हैं, ठंडा करने पर कठोर हो जाता है, ठीक है। पॉलीथीन, पॉलीस्टीरीन और पॉलीविनाइल ये इसके एग्जाम्पल है। ताप दृढ़ जो होता है, है ना, ताप दृढ़ जो होता है ये क्या होता है, तिर्यक बल और अत्यधिक शाखित अणु होते हैं और इसका दोबारा उपयोग नहीं किया जा सकता। जैसे बैकेलाइट, यूरिया, फॉर्मेल्डिहाइड, रेजिन, ये सब चीजें क्या हैं, इसका ताप दृढ़ प्रकार का बहुलक है, ठीक है। ये टॉपिक को बहुत अंदर से भी पढ़ा जा सकता है, लेकिन काम काम की चीजें यहाँ पे पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसमें देखते हैं बहुलकों के वर्ग में अंतरा अणुक बलों का सही क्रम, ये एक्चुअल में एग्जाम में आ चुका है, स्पेसिफिक एग्जाम में आया था, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे नोट करा रहा हूँ। रेशे में देखते हैं ज्यादा होता है, ताप दृढ़ बहुलक में उससे कम होता है, ताप सुघट्य बहुलक में उससे कम होता है, और इलास्टिक जो आसानी से खींचा जा सकता है उसमें और कम होता है, ठीक है। सिमिलरली आप देखते हैं कि इस टॉपिक में और भी बहुत सारी बातें हो सकती हैं, कुछ मिसलेनियस पार्ट्स को हमने कवर किया।
जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट था। फ्रेंड्स, आपको एक दो नाम और जैसे मैं बताऊं, जैसे कि आपने नाम सुना होगा, कुछ, अ, रिएक्शन वगैरह होता है, हमने क्या चीज़ नहीं कवर किया इसे भी आप नोट कर सकते हैं। इसे मिश्रण वाला पार्ट होता है, है ना, मिक्सचर जो होता है कि, अ, जल और वायु का मिश्रण क्या है, उसमें पृथक्करण कैसे करते हैं, तो मिश्रण वाले टॉपिक को हमने यहाँ पे स्किप किया हुआ है। आप चाहें तो किसी भी बुक से उसे एक बार जरूर देख लीजिएगा। एक दो नाम जो पूछा जाता है, जैसे कि आपने नाम सुना होगा ऊर्ध्वपातन या सब्लिमेशन क्या होता है। जैसे कि आपको पता होगा कोई भी ठोस को हम गर्म करेंगे तो किस में बदलेगा, द्रव में बदलेगा। द्रव फिर को, अ, को गर्म करें तो गैस में बदलेगा, ठीक है, सामान्यतः होता है। लेकिन सब्लिमेशन या ऊर्ध्वपातन में क्या होता है, ऊर्ध्वपातन में क्या होता है कि ठोस सीधा सीधा क्या होता है, गैस में बदल जाता है। तो जब कपूर वगैरह, कर्पूर जो होता है, है ना, या नेप्थलीन वगैरह जो होता है, वो ठोस से सीधा गैस, ठीक है, वो क्या में कन्वर्ट हो जाता है। तो कर्पूर जो हम देखते हैं, जो जलाते हैं तो उसे खुशबू भी आती है, तो वो ठोस के बाद सीधा सीधा गैस में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। सिमिलरली आप नेप्थलीन की गोलियां देखते होंगे, नेप्थलीन गोलियां जो यूरिनल वगैरह में जो बदबू आता है तो वहाँ पे यूरिनल डामर गोली जो है उसमें डाला जाता है। वो डामर गोली है, नेप्थलीन क्या है, नेप्थलीन की गोलियां क्या है, वो ठोस से सीधा गैस में कन्वर्ट हो जाता है। तो ऊर्ध्वपातन आपके एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए मैंने इसका एग्जाम्पल बताया। तो बहरहाल आपको, आ, मैं आपसे विदा लेता हूँ। याद रखिएगा कि आप, आ, जो है वो वाला टॉपिक, जो मिश्रण वाला, मिक्सचर वाला टॉपिक एक बार देख लीजिएगा। और फर्दर कोई भी डाउट होता है आपको इस टॉपिक में, जो प्रीवियस सेशन हमने जनरल साइंस के जितने भी कवर किए हुए हैं उसमें कोई किसी प्रकार का डाउट होता है तो डेफिनेटली आप पूछिए, मैं ज़रूर आंसर करूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए सब्जेक्ट के साथ। तो आज के लिए मुझे विदा दीजिए। Thank you so much.